हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ट्वेल्थ क्लास का 2024 का हिंदी का पेपर लेकर के आई हूँ। और देखिए, इसके पेपर की संकेतांक संख्या है 301 डी ई। तो फटाफट से इसे सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए, ये इसमें कुछ ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं। सबसे पहले इन्हें सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन का का श्रृंगार रस मंडन के रचनाकार हैं। तो श्रृंगार रस मंडन के रचनाकार हैं गोसाई विठलनाथ। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल करेक्ट है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्राह्मण पत्र के संपादक हैं। तो ब्राह्मण पत्रिका के संपादक हैं प्रताप नारायण मिश्र, ऑप्शन ए। खड़ी बोली गद्य के जनक हैं। तो खड़ी बोली गद्य के जनक हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन बी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रसज्ञ रंजन कृति के लेखक हैं। तो इस रसज्ञ रंजन कृति के लेखक हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो ऑप्शन इसका जो फोर है वो बिल्कुल करेक्ट है। फिर है रेखा चित्र पर आधारित रचना है। तो रेखा चित्र पर आधारित रचना है अतीत के चलचित्र, ऑप्शन थ्री करेक्ट है। तो देखिए, मैं इसके चार ऑप्शन नहीं पढ़ूँगी, नहीं तो वीडियो ज्यादा लंबा हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। हिंदी साहित्य का प्रथम कवि माना जाता है। तो हिंदी साहित्य का प्रथम कवि जो है वो सरहपा को माना जाता है, ऑप्शन थ्री करेक्ट है। नेक्स्ट है, तीसरा सप्तक प्रकाशन वर्ष है। तो तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष है 1959, ऑप्शन फोर। नेक्स्ट, कठिन काव्य के प्रेत कहे जाते हैं। तो कठिन काव्य के प्रेत कहे जाते हैं केशव दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामधानी काव्य के रचयिता हैं। तो सामधानी काव्य के रचयिता हैं रामधारी सिंह दिनकर। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ रीतिकालीन काव्य परंपरा से संबंधित है? तो रीतिकालीन परंपरा से संबंधित है बिहारी सतसई। अब देखिए, आपके सामने एक पैसेज है क्वेश्चन नंबर थ्री पर, निम्नलिखित गद्यांशों पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये जो है ये दस नंबर का आपका है और इसमें एक पूरा ये पैसेज दिया गया है आपके सिलेबस का, इसको पढ़ना है और क्वेश्चन के आंसर छांटने हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है, उपर्युक्त गद्यांश के पाठ तथा उसके लेखक का नाम लिखिए। तो यह जो पूरा पाठ है, तो इस पाठ का नाम है राष्ट्र का स्वरूप और इसके लेखक हैं वासुदेव शरण अग्रवाल। और इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो आपके सामने रेखांकित अंश है, इसकी क्या है हमें व्याख्या करनी है। और उसके बाद फिर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इसके आंसर भी हमें इसी में से छांटने हैं। तो इसी के साथ अब हम आगे बढ़ जाते हैं, अथवा करके फिर एक पैसेज दिया गया है।
ये पैसेज है, जन्म लेने वाले प्रत्येक व्यक्ति के भरण पोषण की, उसके शिक्षण की, जिससे वह समाज के एक जिम्मेदार घटक के नाते अपना योगदान करते हुए अपने विकास में समर्थ हो सके। ये पूरा पैसेज आप पढ़ लीजिएगा। और फिर इसके बाद क्या करना है, इसमें उपर्युक्त गद्यांश के पाठ का शीर्षक और उसके लेखक का नाम बताना है। तो इसके पाठ का नाम है प्रगति के मानदंड और इसके लेखक का नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय। और इसके बाद आगे आपके सामने फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करके एक क्वेश्चन दिया गया है। तो ये रेखांकित अंश है, इसकी व्याख्या करनी है। फिर आगे इसमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, उसके आंसर कहाँ से छांटने हैं आपको, इसी में से छांटने हैं। या तो आप पहला वाला पैसेज कीजिए अथवा करके दूसरा दिया है, या फिर आप इसे कीजिए। ठीक है, इसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित पद्यांशों पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। <clears throat> कृपा निधान सुजान शंभु हिय की गति जानी। तो ये जो लाइनें दी गई हैं आपके सामने, ये फोर लाइंस, तो इसको पढ़ लीजिए और पहचानना होगा कि ये किस पाठ का है, उसके कवि का क्या नाम है। ये क्वेश्चन नंबर वन है इसका। तो इसके पाठ का जो शीर्षक है वो है गंगा अवतरण, और इसके जो कवि हैं वो हैं जगन्नाथ दास रत्नाकर। इसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, तो देखिए रेखांकित अंश है, इसकी व्याख्या कर देनी है। फिर तीन क्वेश्चन और दिए गए हैं, इसके आंसर आपको इसी खंड में से छांटने हैं। इसी के बाद अथवा करके फिर से एक क्वेश्चन दे दिया गया है, सावधान मनुष्य यदि विज्ञान है तलवार तो इसे दे फेंक। तो ये जो लाइन दी गई है फोर, और इसके नीचे क्वेश्चन के कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, उपर्युक्त पद्यांश के शीर्षक और उसके कवि का नाम लिखिए। तो इन पंक्तियों के जो कवि हैं वो है रामधारी सिंह दिनकर, और ये पाठ का जो नाम है वो है अभिनव मनुष्य। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं इसी खंड के। तो ये रेखांकित पंक्तियों की व्याख्या कीजिए, तो रेखांकित जो पंक्तियां उसकी व्याख्या कर देनी है। फिर तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, वो खंड में से ही छांटने हैं। इसी के साथ देखिए आगे कुछ क्वेश्चन से दिए गए हैं। ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, फाइव का का निम्नलिखित में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाओं का उल्लेख कीजिए। तो आपके सामने ये तीन जीवनी दी गई हैं और ये पांच नंबर की, इनमें से कोई सी एक करनी है जो आपको याद हो। और इसके बाद एक कवि का जीवन परिचय आपको देना है और साहित्यिक विशेषताएं भी उसकी बतलानी है। तीन नंबर तो जीवन परिचय के हैं और दो नंबर साहित्यिक विशेषताओं के हैं। तो ऐसे करके पांच नंबर आपकी इस जीवनी के होगा। तीन कवियों के नाम है, इनमें से कोई सी भी आपको कर देनी है।
फिर है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पंचलाइट कहानी के प्रमुख पात्र का चरित्र चित्रण कीजिए अथवा कहानी तत्वों के आधार पर खून का रिश्ता अथवा लाठी कहानी की समीक्षा कीजिए। पाँच नंबर का ये क्वेश्चन है, अथवा करके दिया हुआ, दोनों में से कोई सा एक कर देना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है तो ये सेवन क्वेश्चन नंबर जो काफ़ी लंबा है, ये खंड काव्य के क्वेश्चन दिए गए हैं जो आपके सिलेबस का हो, जैसे आपके सिलेबस में अगर रश्मि रथी है तो अथवा करके दो क्वेश्चन दिए गए हैं, उनमें से कोई सा एक कर लेना है और पाँच नंबर आपको मिल जाएँगे। या तो रश्मि रथी का करिए, श्रवण कुमार का करिए, आलोक वृत्त का करिए, या फिर जो है आपके सामने फिर दे रखे हैं इसमें कुछ क्वेश्चन खंड काव्य के, मुक्ति यज्ञ के, सत्य की जीत के, त्यागपथी के, जो भी आपके सिलेबस का होगा उसमें से आपको ये क्वेश्चन कर देना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाते हैं, खंड खा। ये आपके सामने संस्कृत का एक खंड दिया गया है अथवा करके दूसरा खंड दिया गया है, और इसमें आपको संदर्भ बताओगे तो दो नंबर मिलेंगे संदर्भ के, और इसके अनुवाद करने पर पाँच नंबर मिलेंगे, टोटल सात नंबर आपको मिल जाएँगे। तो वीडियो पॉज करके इसको पढ़ लीजिएगा और इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर खा है, ये आपके सामने एक संस्कृत का श्लोक है अथवा करके एक ये है और एक ये है, तो इसमें भी आपको संदर्भ बताना है इसका, फिर इसका अनुवाद कर देना है श्लोक का, या तो आप इसका करिए या फिर इसका कीजिए। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में दीजिए। तो संस्कृत में ये आपके जो चार क्वेश्चन दिए गए हैं, किसी भी दो का आंसर आपको दे देना है। फिर है टेन नंबर का क्वेश्चन, श्रृंगार रस अथवा बीभत्स रस की परिभाषा लिखकर कोई उदाहरण दीजिए। ये दो नंबर का है। यमक अलंकार, उपमा अलंकार की परिभाषा दीजिए, ये भी दो नंबर का है, दोनों में से कोई सा एक करना है। दोहा अथवा कुंडलिया छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए, ये भी दो नंबर का आएगा। फिर है क्वेश्चन नंबर इलेवन। अब देखिए आपके सामने निबंध दिए गए हैं, ये फोर टॉपिक दे दिए हैं, इनमें से किसी एक का आपको निबंध करना और निबंध के आपको नौ नंबर मिलेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाते हैं, ये है नयनम का संधि विच्छेद है। तो देखिए नयनम का संधि विच्छेद होगा नय प्लस अनम, ऑप्शन सा, सा नंबर का जो है ऑप्शन थ्री, ये बिल्कुल करेक्ट है। फिर है कालावेव का संधि विच्छेद है, तो कालावेव का संधि विच्छेद होगा ऑप्शन बी, कलव प्लस इव। फिर है थर्ड नंबर का क्वेश्चन, वृद्धा का संधि विच्छेद है।
तो इसका होना चाहिए ऑप्शन दा, वृद्ध प्लस धा, ये इसका सही आंसर है।
निम्नलिखित में से किसी एक पद का विग्रह करके समास का नाम लिखिए। ये दो नंबर का क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें पहले हमें विग्रह करना, समास का नाम बताना। तो अनुरूपम, तो अनुरूपम में क्या हो जाएगा, जो समास है हमारा ये है आपका अव्ययी भाव समास, क्योंकि ये अनु आ गया, अनु से पहचान पड़ती है कि ये अव्ययी भाव समास है।
और दूसरा समास है आपका श्रेष्ठ पुरुषः। तो इसका समास का नाम होगा कर्मधारय, यानी श्रेष्ठ जो पुरुष, वो फिर है मीनाक्षी। तो इसमें भी कर्मधारय समास होगा, यानी मछली जैसी आँखों वाली। तो ये मीनाक्षी हो गया। अब आ जाते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। बैंकों में खाता खोलने के लिए बैंक प्रबंधक को पत, प्रार्थना पत्र लिखिए अथवा अपनी गली मोहल्ले की नालियों की समुचित सफ़ाई के लिए नगर निगम के स्वास्थ्य अधिकारी को पत्र लिखिए। दोनों में से कोई सा एक करना है आपको अथवा करके दिया गया है या आठ नंबर का है। इसको ज़रूर करना, छोड़ना नहीं, पूरे नंबर मिलते हैं इसमें। फिर है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का का। निम्नलिखित में से किसी एक धातु के शब्द एवं प्रत्यय का योग स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, पहला है महत्वम तो इसमें किसी एक का बताना तीनों में से, एक है जगत्वा, फिर है मति मति तो महत्वम को देखते हैं सबसे पहले। तो महत्वम जो इसमें धातु कौन सी तो धातु है इसमें महत, यानी महत तो इसमें धातु है, और इसका जो प्रत्यय होगा वो होगा त्वय प्रत्यय। और अगर हम जगत्वा की बात करेंगे तो जगत्वा में जगत तो धातु हो गई और कत्वा इसका प्रत्यय हो गया, ठीक है। और फिर है मति मति तो मति मति में क्या है, मति तो धातु हो गई और जो प्रत्यय है वो है मतुप प्रत्यय। इसी के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसी एक शब्द का प्रत्यय लिखिए। तो पहला है बलवती, तो बलवती जो है इसमें प्रत्यय होगा मतुप प्रत्यय। फिर है गुरुत्वम, गुरुत्वम में होगा त्व प्रत्यय। पठित्वा, पठित्वा में क्या कत्वा प्रत्यय होगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। रेखांकित पदों में से किसी एक पद में प्रयुक्त विभक्ति तथा संबंधित नियम का उल्लेख कीजिए। तो इसमें तीन सेंटेंस दिए गए हैं, तो इसमें हमें बताना होगा कि आकाश छात्रे स्मम स्नाति, इसमें कौन सी विभक्ति है और कौन सा नियम का उल्लेख करना है हमें। तो देखिए इसमें क्या है, छात्र जो है इसमें तृतीय विभक्ति है और इसमें जो नियम लगेगा वो लगेगा सहयुक्ते प्रधाने और श्री गणेशाय नमः। इसमें जो है आपकी चतुर्थी विभक्ति होगी और नियम लगेगा इसमें सूत्र नमः स्वस्ति स्वधा स्वाहा अलम वशट योगाश्च। तो ठीक है, आज हमने ये पेपर देख लिया। एक बचा आपका मतु हृदय कन्याम प्रति स्निग्धम भवती, तो ये इसमें तृतीय विभक्ति होगी। ठीक है, तो आज देखिए हमने क्या ये पेपर सॉल्व किया है ट्वेल्थ क्लास का 2024 का हिंदी का, यानी ये आपका साहित्यिक हिंदी का पेपर है।
और सेट नंबर आपको मैं पहले बता चुकी हूँ, थ्री जीरो वन डी ई इसका सेट नंबर है। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। और अगर आपको फ्रेंड्स मेरी वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।